हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel Crypto with Vishal. तो फ्रेंड्स, आज के बारे में वीडियो स्टार्ट करने से सबसे पहले अगर आप लोगों ने हमें टेलीग्राम के ऊपर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप वहां पे मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो भी मेरे पास अपडेट्स आते हैं वो सबसे पहले, और जो भी मुझे कुछ पर्सनली भी शेयर करना होता है वो हम लोग सबसे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर शेयर करते हैं। इसी के साथ आज से गिव अवे कॉन्टेस्ट भी स्टार्ट होने वाला है और उसमें खाली वही लोग पार्ट ले सकते हैं जो टेलीग्राम ग्रुप पे ऐड हैं, बाकी कोई जन और पार्ट वहां पे नहीं ले सकता। क्या रूल्स होंगे, कैसे करेंगे, वो आज हम लोग दिन में एक वीडियो बनाएंगे, उसके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे और वो वीडियो भी सिर्फ टेलीग्राम पे आएगा, यूट्यूब पे कोई वीडियो उससे रिलेटेड नहीं आएगा। ज्वाइन करने के लिए हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर सर्च करके ज्वाइन करना चाहते हैं तो ध्यान से स्पेलिंग देखिए, क्योंकि सेम स्पेलिंग इधर का उधर कुछ हो जाएगा, जैसे एल है दो एल ऐड हो जाएंगे। इस तरीके से स्कैमर्स ने ऑलरेडी भरमार चैनल बनाए हुए हैं, तो फालतू में किसी स्कैमर पे ऐड होने से बचना चाहते हैं तो लिंक से ही ज्वाइन करने की कोशिश करिएगा। चलिए जी, तो बीटीसी की फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करें तो करंटली जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो बिटकॉइन हमारा चल रहा है 45,400 और 300 रेंज के बीच में यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बीटीसी ने अभी, अगर मैं इधर चार्ट से देखूं तो बीटीसी ने एक 45,700 के बीच में एक कोशिश करी थी वहां से ऊपर निकलने का, पर अगेन वहां से उसे ब्रोक एरिया मिल गया और जहां से वो फिर से 44,000 के नीचे सीधा आया। तो अभी के लिए जो बीटीसी आप बोल सकते हैं 44,000 और 45,000 की रेंज के बीच में चल रहा है। अब आगे के लेवल थोड़ा सा टिपिकल होते जा रहे हैं, क्योंकि आगे बहुत सारे इसके पास लेवल हैं जो उसे ब्रेक यहाँ पे करने पड़ेंगे। इंपॉर्टेंट, जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि ये वाला जो एक रेड कैंडल बना था, बड़ा डिप वाला, उसने पूरे का पूरा जो बीटीसी है उसको पूरे का हिला के रख दिया यहाँ पे, जिस वजह से जो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे पिछले टाइम में कि अगले एक दो हफ्ते के अंदर हमें यहाँ पे बड़ा जो है रैली यहाँ पे देखने को मिल सकती है, वो सारी की सारी रैली हमारी फिलहाल वैसी ही रह गई। तो चलिए देखते हैं आने वाले टाइम में किस तरीके से और बीटीसी यहाँ पे बिहेव करेगा। न्यूज़ के बारे में फ्रेंड्स अगर यहाँ पे हम लोग बात करें तो सबसे पहली जो बात आ रही है वो आ रही है यहाँ पे जो सेल्सियस के सीईओ हैं उनका एक स्टेटमेंट है। उन्होंने बोला है कि इस साल के एंड तक बिटकॉइन जो है वो हमें ऑल टाइम हाई या फिर आगे काफी बड़े लेवल पे दिख सकता है, पर इसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है जो फुलफिल होनी यहाँ पे जरूरी है। अगर ऐसा होगा तभी ऐसा हो सकता है कि इस साल के एंड तक हमें बीटीसी का ऑल टाइम हाई और ऑल टाइम हाई से भी आगे तक हम पहुंच सकते हैं। तो इन्होंने क्या बोला है यहाँ पे, अगर आप न्यूज पढ़ेंगे तो यहाँ पे इन्होंने बोला है कि बीटीसी को ऑल टाइम हाई या फिर और ऑल टाइम हाई की तो खैर बात छोटी हो गई क्योंकि ये 140 से 160 के लेवल तक की बात करें तो बोले यार यहां तक जाने के लिए बीटीसी को नए इन्वेस्टर्स की जरूरत है।
जब तक नए लोग मार्केट में नहीं आएंगे और वो बीटीसी में इन्वेस्ट नहीं करेंगे और बड़े वॉल्यूम के साथ। एक चीज होती क्या है कि Crypto में बहुत सारे लोग हैं, लेकिन जैसे आप लोग भी वीडियो देख रहे हैं, आप लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो बीटीसी में इन्वेस्ट नहीं करते। हम लोग ज्यादा ऑल्ट कॉइन प्रेफर करते हैं क्योंकि ये लगता है कि ऑल्ट कॉइन हमें बहुत ज्यादा और बहुत अच्छा बेनिफिट दे सकते हैं। उस वजह से भी बीटीसी पे उतने लोग इन्वेस्ट नहीं करते। पर जब मैं बड़े लोगों की बात करूंगा, वेल्स की बात करूंगा, वो बीटीसी को प्रेफर करेंगे क्योंकि उन्हें पता है कि यही मार्केट का राजा है, यही सारा का सारा करता धरता है। तो इनका यही बोलना है कि आने वाले टाइम में अगर और ज़्यादा लोग आए जो बीटीसी में इन्वेस्ट करें और मोटा अमाउंट लेके आए तो काफ़ी अच्छा जो है हमें अपकमिंग टाइम में बीटीसी का जो मार्केट है, बीटीसी बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बात है पूरा Crypto का मार्केट बढ़ता हुआ दिख सकता है। इसके बाद अगली एक और न्यूज़ एल सल्वाडोर की तरफ से, ये मैंने मेरे ट्विटर पे भी शेयर करा था। जैसा कि हर जगह होता है कि एक पार्टी अगर कुछ अच्छा बोलती है तो दूसरा पार्टी उसके अगेंस्ट में बोलती है, वही हुआ है। बिटकॉइन का लॉ आ गया है, उसके बाद से अपोजिशन ग्रुप जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गया और उनका बोलना है कि नहीं भाई इसे वापस लेके जाओ। आने पिछले दिनों में हम लोगों ने यूएस में भी देखा था जब ट्रंप अगेंस्ट में Crypto की बात कर रहे थे और जब बाइडन है वो सपोर्ट में लगे हुए हैं Crypto के। तो ये एक नेचर ऑफ लॉ है, यही जो अपोजिशन ग्रुप है उनका काम है कि जो भी जो पार्टी है अभी जिसके पास पावर है वो जो रूल ला रही है वो उसको बोलना है कि भाई वो रूल खराब है। कई लोगों ने एक्चुअली में मेरे से ये पूछा था कि क्या इससे मार्केट पे कुछ इफेक्ट पड़ सकता है? नहीं, इससे कोई मार्केट पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। ये तो देखिए होना ही होना है। अगर इंडिया के अंदर कल को बिटकॉइन लीगल हो जाता है, लीगल करेंसी हो जाती है, तो उसमें भी अपोजिशन में लोग आएंगे आएंगे जो बोलेंगे गलत है ये, इसमें कोई नेगेटिव वाली या कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इसके बाद अगली एक बड़ी न्यूज़ है यहाँ पे, और ये है कि काफ़ी सारी एयरलाइंस कंपनी एक्सेप्ट करने की बात कर रही है Crypto करेंसी को। तो बेसिकली थोड़ा सा नीचे आएंगे हम तो यूएटीपी, ये एक basically universal air travel plan जो है ये 300 एयरलाइन मेंबर्स के साथ प्लान कर रहा है पेमेंट ऑप्शन को ऐड करने का, जिसमें से काफ़ी बड़ी कंपनीज है, Air Canada, Air China, Japan airline, ये सब जो है इनके साथ मिलके Crypto के पेमेंट को एक्सेप्ट करने की यहाँ पे बात कर रही हैं। और इसके लिए जो इनका जो जिन कंपनी के साथ ये इनकी बात चल रही है उसका नाम है बिटपे। तो बिटपे के साथ चल रही है कहानी कि भाई हम लोग पेमेंट को एक्सेप्ट करने की बात करेंगे और ऑलमोस्ट ये जो है डन हो गया हुआ है। तो अब आने वाले टाइम में जब हम एयरलाइंस की फ्लाइट बुक करेंगे तो वहां पे हमें Crypto का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा और बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है ये अगर हम ओवरऑल इसको देखें तो। अगली एक बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज़ है और वो आ रही है बाइनेंस की तरफ से। तो बाइनेंस ने यहाँ पे क्या करा है कि आप लोगों ने पिछले काफ़ी दिनों से देख रहे होंगे कि बाइनेंस में आए दिनों जो कई उनके वहाँ पे चीज़ें आती रहती हैं कि ये रेगुलेट सिस्टम इनका प्रॉपर नहीं है, ऐसा है वैसा है, तो इन सब चीज़ों के लिए उन्होंने एक सॉल्यूशन निकाला। सॉल्यूशन उन्होंने ये निकाला है कि उन्होंने एक डिटेक्टिव को हायर किया है, ठीक है, वर्ल्ड डिटेक्टिव छोटा है पर एक बड़े प्रोफेशनल डिटेक्टिव को यहाँ पे हायर किया और जिनको ये डायरेक्टर ऑफ ऑडिट में लेके आए हैं। तो अब इनका काम ये होगा कि पूरे पूरे चीज़ों को देखना, ट्रांजैक्शन को देखना, और अगर इनको लगता है कि कहीं पे कुछ गड़बड़ हुआ है तो ये उसके अकॉर्डिंग जो है वहाँ पे आ, क्या करना है, उसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है, क्या प्लान करना है, तो ये उसके लिए लेके आए हैं। बड़ी न्यूज़ क्यों है? क्योंकि अब आप ये देख सकते हैं कि बाइनेंस जो है बहुत मेहनत के साथ लगा हुआ है कि यार जो पिछले काफ़ी टाइम में मार्केट में न्यूज़ आई है बाइनेंस के बारे में ख़राब ख़राब, उन सब चीज़ों को अभी थोड़ा सा ठीक किया जाए और मार्केट में एक बेटर पोजीशन जो है बाइनेंस की यहाँ पे लेके आई जा सके। तो ये था फ्रेंड्स मार्केट के बारे में हमारा अपडेट। और एक चीज़ और भी थी कि हम लोगों ने कल बात करी थी एडा के बारे में, पर एडा उस लेवल पे पहुंचा ही नहीं जिस लेवल पे हम लोगों ने बात करी थी। तो मेरा ऑर्डर तो लगा का लगा रह गया, पर कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि उससे कम में बेचने को मैं मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि मुझे उतना प्रॉफिट बुक करना है वहाँ पे जो हो नहीं रहा। डॉट ने बहुत अच्छा परफॉर्म करा है और डॉट के अलावा और भी कई कॉइन है जो यहाँ पे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, पर डॉट मेरे को पर्सनली बहुत थोड़ा अच्छा लगता है, इसलिए ज़्यादातर मैं यहाँ पे डॉट की बात करता हूँ। आप लोगों में से कई लोगों ने मुझे बोला है कि यार आप सोलाना के बारे में क्यों बात नहीं कर रहे, तो मैंने आपको बोला कि सोलाना के बारे में ऐसा नहीं है कि हम बात नहीं कर रहे, हमने डेफिनेटली बात करी है। कई लोग पूछ रहे थे आपको कि सोलाना क्यों बढ़ रहा है, तो मैंने अपने पिछले वीडियो में ही आप लोगों को सोलाना के बारे में बताया था कि क्यों बढ़ रहा है। इसके साथ साथ में एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि सोलाना की जो है जो ट्रांजैक्शन फीस है वो कम है, जिस वजह से उसको एक तो इथीरियम किलर हमेशा ही बोला जाता है, पर वो फीस कम की वजह से भी थोड़ा सा मार्केट में सोलाना के बारे में बात ज़्यादा होने लगी। और ऑब्वियस सी बात है कि सोलाना के थ्रू जो ट्रांजैक्शन है पर सेकंड वो ज़्यादा होते हैं। ये कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से सोलाना जो है मार्केट में थोड़ा ज़्यादा पॉपुलर होता जा रहा है धीरे धीरे। तो फ्रेंड्स ये था हमारा मार्केट के बारे में अपडेट। ज़्यादा न्यूज़ मैं एक्चुअली ले नहीं पाऊंगा, थोड़ा मेरी तबीयत ख़राब है तो थोड़ा सा बोलने में भी थोड़ा सा सफोकेशन टाइप हो रहा है, तो इसलिए फटाफट जो न्यूज़ है वो मैंने यहाँ पे रैपअप करी है। बाकी दिन में एक बार देखेंगे किस तरीके से मार्केट बिहेव कर रहा है और अगर हमें उसके बेस पे कोई वीडियो बनाना पड़ा तो हम यहाँ पे लेके आएंगे। अगेन टेलीग्राम के ऊपर अगर आपने मुझे अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो वीडियो फ्रेंड्स अगर पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं और आगे भी मेरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.